Motion पे जो भी क्वेश्चन रहते हैं उनको सॉल्व करने के लिए कुछ इक्वेशन दिए गए हैं, उसी इक्वेशन को हम कहते हैं Equation Of Motion. तो आज हम पढ़ेंगे first equation of motion. First equation of motion is v is equal to u plus a t. V denotes to final velocity, u denotes to initial velocity, a denotes to acceleration, uniform acceleration, and t denotes to time taken. It gives velocity acquired by a body in time t. तो आइए इसे हम first equation Of Motion को समझते हैं बहुत ही आसानी तरह तरीके से। मानिए कि ये एक ऑब्जेक्ट है जिसका initial velocity u equal to zero है। जैसे भी गाड़ी में, जैसे कि आप गाड़ी चलाते हैं उस समय आपकी जो वेलोसिटी होता है या स्पीड होता है वो ज़ीरो होता है। तो इसका वेलोसिटी ज़ीरो है और कुछ समय ट्रेवल करने के बाद वेलोसिटी चेंज होता है, मतलब बढ़ जाता है। जैसे इसका वेलोसिटी मान लीजिए यहाँ पे दस मीटर प्रति सेकेंड है, इसका ज़ीरो मीटर प्रति सेकेंड, और ये यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो टाइम लिया है पाँच सेकेंड। तो first equation Of Motion को डेराइव करने के लिए माना consider a body having initial velocity e, माना कि इनिशियल वेलोसिटी जीरो you है, यहाँ पे यू है, हमने जीरो मान के चला आपको समझाने के लिए। और suppose it subjected to a uniform acceleration a, जब यहाँ से बॉडी यहाँ पर आएगी तो यहाँ पर क्या होगा, चेंज इन वेलोसिटी, यानी वेलोसिटी में चेंजिंग आएगी। वेलोसिटी में चेंजिंग आने को ही हम कहते हैं एक्सेलरेशन, यानी ये एक्सेलरेट होकर के यहाँ तक आएगी। सो आफ्टर टाइम टी, यानी पाँच सेकेंड लगा, पाँच सेकेंड के बाद टी टाइम के बाद, यानी पाँच सेकेंड के बाद its final velocity becomes v, यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी v हो गया, यानी दस मीटर पर सेकेंड हो गया। From definition of acceleration, acceleration का भी डेफिनेशन आपने जाना होगा क्या होता है, change in velocity in time taken. एक इकाई समय में जो वेलोसिटी चेंज करे उसी को हम एक्सेलरेशन कहते हैं। इकाई समय निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, चेंज इन वेलोसिटी को टाइम टेकन से डिवाइड करना होगा। तो acceleration is equal to change in velocity divided by time taken. तो चेंज इन वेलोसिटी मतलब जो बड़ा में से होगा उसी छोटा को घटाएंगे। तो यहाँ पर हमारी जो, यहाँ पर जो है हमारा फाइनल वेलोसिटी v है टेन है और इनिशियल वेलोसिटी जीरो है मानकर चला है हमने। तो final velocity minus initial velocity यानी कि यहाँ पर a is equal to ten minus zero, time taken कितना लगा है, टी लगा है यहाँ पे, टाइम टेकन टी, यानी यहाँ पे हमने माना है पाँच सेकेंड, तो यहाँ पे लिख देंगे पाँच। अब वहीं v minus u, final velocity को मैंने v माना है और इनिशियल वेलोसिटी को हमने u माना है। यहाँ पे initial velocity u, final velocity v। देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट जब स्टार्टिंग होता है उसका इनिशियल वेलोसिटी जीरो होना ही होगा, क्वेश्चन में दे या ना दे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको जीरो लेना ही है। तो यहाँ पर एक्सेलरेशन को ए पुट कर दिए, v is equal to final velocity, u को इनिशियल वेलोसिटी और टाइम टेकन को टी से डिनोट कर दिया। वहीं जब टी यहाँ पर आएगा तो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा a into t, v minus u, और यहाँ पर जब यू इस तरफ से इस तरफ आएगा तो यहाँ पे माइनस जो है प्लस में बदल जाता है और प्लस माइनस में बदलते हैं। यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे ए टी प्लस यू आ जाएगा और ये भी बच जाएगा। तो वहीं v is equal to u plus a t, ये हो गया first equation of motion. A को एक्सेलरेशन से डिनोट करेंगे, v को फाइनल वेलोसिटी से, u को इनिशियल वेलोसिटी से। तो यहाँ पर हम एक एग्जांपल देख रहे थे, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू यहाँ पर दस बटे पाँच, एक्सेलरेशन इज इक्वल टू हो जाएगा पाँच, ये कट जाएगा दो मर्त में, तो टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये एग्जाम्पल है आपको समझाने के लिए ताकि समझ में आ जाए। तो इसी को हम कहते हैं first equation of motion. बहुत ही आसान है इसे समझना।